इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट One Product Store. अभी हमने एक One Product Store लॉन्च की है, ठीक है, जिसमें हम रिजल्ट्स काफी अच्छा लेकर आ रहे हैं। अभी तो इनिशियली दिन हुआ, शायद दो या तीन ही दिन हुआ उसे लॉन्च किए हुए, बट उसमें रिजल्ट्स हमें मिलना शुरू हो गए हैं पहले दिन से, यानी कि फर्स्ट ऑफ फर्स्ट डे से ही हमें परचेज मिलना शुरू हो गए उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में। आ, क्योंकि अभी हम प्रोडक्ट को भी टेस्ट कर रहे थे कि भाई एक्चुअल में प्रोडक्ट चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबाउट One Product Store की कैसे आप अपने One Product Store को बना सकते हो। एंड यहाँ पर हम ये भी बात करने वाले हैं कि आपको Shopify का यूज करने की जरूरत नहीं है, आप बिना Shopify का यूज किए भी One Product Store पर जा सकते हो, ठीक है। कैसे जाओगे, क्या होगा, वो सारी इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा। तो make sure that you stay till the end in this video. तो शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहली चीज की One Product Store आखिर होती क्या है उसके बारे में जान लेते हैं। तो जो One Product Store होती है उसका मतलब सिंपल ये है कि भाई एक ही प्रोडक्ट है, तो नाम से ही पता चल रहा है ये आपका एक ही प्रोडक्ट है, आप उसी प्रोडक्ट के साथ आगे जाने वाले हो, यानी कि आपकी जो पूरी ब्रांड बनेगी उसी एक प्रोडक्ट के, उसी एक प्रोडक्ट को लेकर के बनेगी। फॉर एग्जाम्पल आप लेट सपोज आपने कुछ, आप कुछ, कुछ भी चीज सेल कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं आप हेयर ड्रायर सेल कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसे हेयर ड्रायर काफी जनरल प्रोडक्ट है, इसका One Product Store मत बनाइएगा, ठीक है। बट लेट सपोज आप हेयर ड्रायर सेल कर रहे हो तो आपने अपने डोमेन नेम आपने कुछ हेयर ड्रायर से रिलेटेड ले लिया, आपका नाम कुछ हेयर ड्रायर से रिलेटेड हो गया, यानी कि जो आप सारी चीजें करते हो, ठीक है, आपका वेबसाइट का नाम, आपके डोमेन का नाम, है ना, वो सब कुछ उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के रिगार्डिंग होता है, उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट से रिलेटेड होता है। तो लगता है कि भाई ये One Product Store है, यानी कि ये इसी पर्टिकुलर चीज में काम करते हैं। दिस इज, मतलब ये जो जिस भी वेबसाइट पर मैं हूँ ये वेबसाइट इस पर्टिकुलर चीज में एक्सपर्ट है या इस पर्टिकुलर चीज की ब्रांड है, तो that is One Product Store. और आप भी चाहो तो आप अपनी One Product Store बना सकते हो। अब जैसे मैंने कहा कि आपको Shopify का यूज करने की जरूरत नहीं है, मेरी बाकी वीडियोस में मैं कहता रहता हूँ कि भाई Shopify का यूज करिए, Shopify का यूज करिए, और अभी मैं कह रहा हूँ Shopify का यूज करने की जरूरत नहीं है। तो क्या है दोनों में डिफरेंस मैं वो बता देता हूँ। देखो, जब आपके पास बहुत बढ़िया एक, एक, एक स्टोर बनाते हो, जनरल स्टोर बनाते हो, जहां पर आपके पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, तो उन बहुत सारे प्रोडक्ट्स में उनकी, उनको मैनेज करना, ठीक है, उनको मैनेज करना किसी और वेबसाइट पे बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए हम Shopify का यूज करते हैं, क्योंकि Shopify मैनेजमेंट में बहुत ईजी बना देता है, ठीक है। आपके प्रोडक्ट्स आपको मिल जाते हैं भाई, आराम से आप प्रोडक्ट वहां पे लिस्ट कर सकते हो, ठीक है। आपकी जो सेल आ रही होती है वो सेल बड़े सही से आपको दिखती है, यानी कि पूरा जो मैनेजमेंट वाला पार्ट होता है सब कुछ ऑर्गेनाइज होता है जब आपके पास बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं। लेकिन जब आप One Product Store की बात करें तो आपके पास एक ही प्रोडक्ट है, तो आप उस एक प्रोडक्ट को एक किसी नॉर्मल वेबसाइट पर होस्ट कर सकते हो, बिकॉज Shopify को आपको लगातार twenty nine dollar, twenty nine dollar नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए आप विक्स का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, यानी कि विक्स का, विक्स पे आप एक आराम से वेबसाइट बना सकते हो। Fifteen hundred rupees almost per year का प्लान होता है, ठीक है। आप वहां पर वेबसाइट बना सकते हो, अपना जो भी आपने प्रोडक्ट बनाया हुआ है, प्रोडक्ट कैसे रिसर्च करोगे उसके बारे में बताऊंगा मैं। तो आपका जो भी प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट को लेकर के आप आगे जाओगे, उस पर्टिकुलर विक्स की वेबसाइट पर अपने प्रोडक्ट को डाल सकते हो, ठीक है। तो विक्स का यूज कर सकते हैं आप, अगर आप Shopify का यूज करना नहीं चाहते हो तो विक्स का यूज करिए अपने One Product Store को आगे ले जाने के लिए। अब One Product Store में जो एक ये चीज रहती है कि भाई जो भी आपका वन प्रोडक्ट आप करने जा रहे हो, ठीक है, उसमें ध्यान ये रखो कि वो प्रोडक्ट ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको कोई भी बेच सकता है या फिर बहुत सारे लोग बेच सकते हैं। मतलब लिमिटेड लोग होंगे कि भाई हाँ कुछ लोग ट्राई कर सकते हैं उसको सेल करने का, but not everyone can sell like drop shipping. जैसे dropshipping में आपको कोई सप्लायर के पास कुछ आ, कुछ प्रोडक्ट मिल जाते हैं तो उसको सब लोग बेच रहे होते हैं, ठीक है। तो वहां पर एड कॉस्ट बढ़ने लगता है, बहुत ज्यादा कंपटीशन होता है। लेकिन जब आप One Product Store में जाते हो तो आप ऐसे प्रोडक्ट को लेकर जाओगे कि अगर दूसरे कोई बंदा चाहे तो नॉर्मली उसको वो प्रोडक्ट ना मिले, यानी कि उसको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी और लोग मेहनत करना चाहते नहीं है। मेहनत इन द सेंस कि आप डायरेक्टली मार्केट में जाओ, सप्लायर ढूंढो, ठीक है, पता करो कौन सा प्रोडक्ट बेटर है और फिर उन सप्लायर से डायरेक्टली प्रोडक्ट लो। मैं बताता हूँ भी कैसे क्या चीजें होती हैं। यानी कि आप किसी भी ड्रॉप शिपिंग वेबसाइट का यूज नहीं कर रहे हो जहां पर वो प्रोडक्ट सबको मिल जा रहा है, ठीक है। अगर आप वो चीज करोगे तो फिर सब लोग उस चीज को सेल करने लगेंगे और फिर दिक्कत होगी। लेकिन जब आप क्या करते हो, जब आप लोकल सप्लायर के पास जाते हो या इंडिया मार्ट से अपना इन्वेंट्री को होल्ड करते हो, ठीक है, तो वो करने की क्षमता सबके पास नहीं होती है ना, सब लोग केपेबल होते हैं और बहुत सारे लोग केपेबल होते भी हैं तो उनके पास हिम्मत नहीं होती कि वो ये इस चीज को करें, because you know everybody can can't do business, सब लोग बिजनेस नहीं कर सकते, उसके लिए बहुत you know it needs it needs courage. तो अगर आप One Product Store बनाना चाह रहे हो तो पहली चीज आपका प्रोडक्ट काफी यूनिक होना चाहिए। यूनिक इन द सेंस कि ऐसा प्रोडक्ट जो बहुत सारे लोग ना सेल कर पाए। दूसरी चीज कि अगर कोई सेल करना चाहता है तो उसे भाई मेहनत करनी पड़ेगी, जैसे आपने की है, ठीक है, तो आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी। So that is one thing. अब यहाँ पर बात आती है कि आप One Product Store के लिए आप क्या कर सकते हो। पहली चीज तो अगर आप किसी ड्रॉप शिपिंग वेबसाइट का यूज करते हो तो वो प्रोडक्ट बाकी लोगों को भी बड़ी आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, आप इंडिया मार्ट का यूज कर सकते हो। इंडिया मार्ट में आप सप्लायर्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हो, अगर उनके पास कोई ऐसा प्रोडक्ट मिल जाता है आपको, आप उन सप्लायर्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सप्लायर्स को कॉन्टैक्ट करिए, उनके कैटलॉग मंगाइए, उनके कैटलॉग को देखिए, उनके कैटलॉग काफी बड़े बड़े होते हैं, ठीक है, पाँच दस पेज पंद्रह बीस पेज के कैटलॉग होते हैं। उन पंद्रह बीस पेजेस में जो भी प्रोडक्ट आपको मिलेंगे, कोई ना कोई एक प्रोडक्ट तो आपको लगेगा कि भाई ये वाला प्रोडक्ट मैं सेल करना चाहता हूँ, ठीक है। फिर आप उनसे बात करो, या तो अगर इंडिया मार्ट का सप्लायर मान जाता है कि वो आपके लिए ड्रॉप शिपिंग करेगा, यानी कि आप उसको ऑर्डर बताओगे और वो पैक शिप कर देगा, दैट इज वेरी गुड. लेकिन अगर वो नहीं मानते हैं तो आप इन्वेंट्री मंगा सकते हो, समथिंग लाइक आप पहले शुरुआत में बीस पच्चीस पीस मंगा सकते हो, सेल करके देखो वो सेल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर वो अच्छे से सेल हो रहा होता है फिर आप और इन्वेंट्री मंगा करके अपने पास से पैक शिप करके आगे भेजोगे, ठीक है। जब आप ये काम करते हो, जब आप खुद ही पैकिंग कर रहे हो, जब आप खुद ही शिपिंग वगैरह करते हो, तो यहाँ पर आपके पास कंट्रोल बहुत ज्यादा आ जाता है, ठीक है। जब आप नॉर्मल किसी ड्रॉप शिपिंग वेबसाइट का यूज कर रहे हो तो वहां पर यह भी प्रॉब्लम आती है कि प्रोडक्ट शिप ही नहीं होता है और आपको लगता है कि भाई रिटर्न आ रहा है, बट वहां पे एक्चुअल दिक्कत क्या हुई कि प्रोडक्ट शिप ही नहीं हुआ कभी, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास कंट्रोल बहुत ज्यादा आता है और कंट्रोल ज्यादा आने के साथ साथ आप अपनी कॉस्टिंग को, जो आपका ओवरऑल कॉस्ट आता है प्रोडक्ट का कॉस्ट, शिपिंग वगैरह, ये सब कॉस्टिंग को थोड़ा सा डाउन रख सकते हो, तो ये आपको यहाँ पर फायदा मिलता है। सेकंड चीज आप इंडिया मार्ट पे कर सकते हो। दूसरी चीज आप, आप जिस भी सिटी में रहते हो उस सिटी के लोकल सप्लायर के पास जाइए, वो लोकल सप्लायर आपको बताएगा कि भाई उसके पास क्या क्या प्रोडक्ट है, क्या क्या कलेक्शन उसने रखा हुआ है, और आपको लगता है कि ये प्रोडक्ट ऑनलाइन बहुत बेटर सेल हो सकता है, किसी प्रॉब्लम रिलेटेड प्रोडक्ट को लेकर जाइए, ठीक है, कि ऐसा प्रोडक्ट जो कुछ अलग प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हो या फिर कुछ ऐसा प्रोडक्ट हो जो मतलब लोगों को लगे यार ये मेरे पास होना चाहिए, ठीक है, ये मैं यूज कर सकता हूँ, थोड़ा सा ऐसा प्रोडक्ट, ठीक है, या तो लोगों को वो कूल दिखाए या फिर लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करे, उस टाइप के प्रोडक्ट काफी बेटर तरीके से आप सेल कर सकते हो। जो अभी फिलहाल One Product Store जो हम रन कर रहे हैं वहां पर वो प्रोडक्ट एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, ठीक है, and it's kind of cool to have it, ठीक है, तो वो उस टाइप का प्रोडक्ट जिसमें वो दोनों फैक्टर हमने ऐड किए हुए हैं, तो आप भी उस टाइप के प्रोडक्ट को ला सकते हो। और हमने वहां पर इंडिया मार्ट का यूज किया है और इंडिया मार्ट से हम डायरेक्टली सप्लायर ही हमारा पैक शिप कर रहा है, ठीक है, तो वो चीज़ आगे जा सकती है। और कुछ आ, हम इन्वेंट्री भी होल्ड कर लेते हैं कुछ कुछ प्रोडक्ट्स की अगर सप्लायर्स नहीं मानते हैं तो। और आपके पास मल्टीपल वेंडर्स होने चाहिए, आप कोशिश करो कि इनिशियल लेवल पर आपको एक मिल जाए, उसके बाद मल्टीपल वेंडर्स होने चाहिए, क्योंकि कभी कभी क्या होता है जो आपके इंडिया मार्ट में जो सप्लायर्स होते हैं उनके पास भी क्वालिटी बहुत, क्वांटिटी बहुत कम होती है, वो भी आगे से मंगाते हैं, ठीक है, आप उनसे मंगाते हो, वो आगे से मंगाते हैं। तो मेक श्योर कि आपके पास दो तीन सप्लायर्स हो ताकि आप रिलाई कर पाओ। अगर एक के पास स्टॉक आउट ऑफ जा रहा है तो आप किसी और से मंगा सकते हो, यानी कि आपको वेट ना करना पड़े। अगर आपकी One Product Store बहुत अच्छे तरीके से चलने लगी तो पहले आप एक को खोजिए, फिर दो तीन और रख लीजिए बैक एंड पे, मतलब बैकअप के लिए, और उनको साथ भी आप काम करते रहोगे। तो ये चीज हो गई। अब बात करते हैं प्रोडक्ट रिसर्च मेथड की। भाई प्रोडक्ट एक्चुअल में रिसर्च कैसे करना है उसका आधा चीज तो मैं बता ही चुका हूँ। लास्ट वाली जो वीडियो थी मेरी, ठीक है, how to start drop shipping, उस पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, उसमें मैंने प्रोडक्ट रिसर्च के बारे में बताया था। इसमें मैं आपको बता दे रहा हूँ जो सिंपल जो पहले के मेथड्स थे, ठीक है, One Product Store के लिए जो पहले के मेथड्स थे, जैसे हम फेसबुक वगैरह पर सर्च करते थे, उनका भी आप यूज कर सकते हो। अभी दूसरा तरीका आप क्या कर सकते हो कि आप एड्स देख सकते हो कि दूसरे शहर, दूसरे लाइक दूसरी कंट्रीज में किस टाइप के एड्स चल रहे हैं, ठीक है। लेट सपोज हम क्या करते हैं, हम यूएसए में एड्स देख सकते हैं अपनी Facebook ads लाइब्रेरी के थ्रू कि भाई वहाँ क्या एड्स चल रहा है, दूसरी कंट्रीज में क्या एड्स चल रहा है, किस टाइप के प्रोडक्ट्स वहाँ पे सेल हो रहे हैं। अगर आप ये नहीं करना चाहते हो तो सीधे सीजे ड्रॉप शिपिंग पे जाइए, वहाँ पर भी आपको बहुत सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे जो दूसरे कंट्रीज में सेल होते हैं, ठीक है। अगर अब ऐसा प्रोडक्ट मत देखना कि यूएसए के हिसाब से वो बहुत अच्छा है लेकिन इंडिया के हिसाब से अच्छा नहीं है, बिकॉज यूएसए की बाइंग कैपेबिलिटी बहुत अच्छी होती है, ठीक है, यानी कि दूसरे देश की बाइंग कैपिटल कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है इंडिया के मुकाबले, ठीक है। तो आपका प्रोडक्ट ऐसा खोजना है कि उस टाइप का या उसके जैसा सिमिलर प्रोडक्ट आपको यहाँ पर मिल जाए और उस रेट पे मिल जाए जो आप सेल कर पाओ, ठीक है। अभी जो प्रोडक्ट हम सेल कर रहे हैं अराउंड दो हज़ार बारह सौ रुपए का प्रोडक्ट वो हम सेल कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि ट्वेल्व हंड्रेड का वो सेल हो रहा है, ट्वेल्व हंड्रेड इंडिया में हाई एंड पे आ जाता है, ठीक है। अब वो ट्वेल्व हंड्रेड पे क्यों सेल हो पा रहा है, क्योंकि वो प्रोडक्ट सबके पास नहीं है, ठीक है। वो प्रोडक्ट थोड़ा सा यूनिक है, मतलब not everybody is selling that product, मतलब मैंने अभी तक उस प्रोडक्ट का ऐड नहीं देखा था, ठीक है, और मैंने रिसर्च भी किया तो ज़्यादा उसके ऐड नहीं है, मतलब शायद एक या दो ही ऐड चल रहे हैं उसके, तो इसलिए हमने उस प्रोडक्ट को चुना और हम उसके साथ आगे जा रहे हैं, ठीक है। तो उसको हम बारह सौ रुपये तक भी सेल कर रहे हैं। अभी वो बारह सौ रुपये अगर अच्छी सेल देगा तो उसको और ऊपर लेकर जाएंगे, ये हमारा आइडिया है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई कि भाई आप बेटर तरीके के प्रोडक्ट खोजने की कोशिश करो तो आप One Product Store में प्रॉफिटेबल रहोगे अगर आप चाहते हो One Product Store बनाना। एंड फिर आपको One Product Store अगर आपको प्रोडक्ट बढ़िया मिल जाता है, प्रोडक्ट रिसर्च आपने किया है, सीजे ड्रॉप शिपिंग से आपने दूसरे देशों में देखा कि वहीं क्या ऐड चल रहे हैं, वो चीज़ देख सकते हो। Facebook ads का यू फेसबुक का यूज करके जो हमारा thirty percent fifty percent off वाला मेथड था वो देख सकते हो, या फिर आप लोकल सप्लायर के पास विजिट करके उनका कैटलॉग देख सकते हो, उनके पास क्या क्या चीज़ें हैं। अगर आप नहीं विजिट कर सकते हो तो यूट्यूब पे बहुत सारे लोग हैं जो उनके सब आ, मतलब वेयर हाउस को विजिट करते हैं और वहाँ पे जो भी प्रोडक्ट है उसका रिव्यू वगैरह बनाते हैं, ठीक है, तो आप वो भी देख सकते हो। उसके बाद आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो उसी तरह से आपको प्रोडक्ट खोजना पड़ेगा एक, और फिर आप अपनी एक स्टोर बनाओगे। स्टोर बनाने के लिए जरूरी नहीं है आप One Product Store बनाने के लिए कि आप शॉपिफाई का यूज करो। क्यों जरूरी नहीं है? क्योंकि आपको मैनेजमेंट में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। मैनेजमेंट तो आपको बस खाली एक ही प्रोडक्ट रखना है, तो एक प्रोडक्ट के लिए आप विक्स का, वर्डप्रेस का भी यूज कर सकते हो, ठीक है। विक्स का यूज करोगे तो विक्स में आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज में सारा पूरा एक साल का मिल जाएगा, तो बड़े आराम से आप चीज़ें मैनेज कर सकते हो। तो दैट इज इट कि आप किस तरह से One Product Store को आगे लेकर जाओगे, ठीक है। अभी One Product Store जो हमारी चल रही है उसका रिजल्ट कैसा क्या रहता है वो मैं भी अभी शेयर कर दूंगा, ठीक है, चैनल पर। अभी तो बहुत नया, अभी केवल दो दिन हुआ है।
दो दिन का मैं क्या ही रिजल्ट दिखाऊं, तो दो दिन हुआ है अभी रन हुआ है, तो वो भी ठीक ठीक चल रही है, मतलब अभी ठीक है, हम लग रहा है कि ये प्रोडक्ट चल सकता है, मतलब इतना उसने आ, क्या कह सकते हैं, पता चला है हमें कि ये प्रोडक्ट में दम है, प्रोडक्ट आगे लेकर जा सकते हैं। That is all about one product store कि कैसे आप One Product Store शुरू कर सकते हो। और अगर आप जानना चाहते हो कैसे आप ड्रॉप शिपिंग शुरू कर सकते हो 2022 में और कैसे उसे प्रॉफिटेबल बना सकते हो, तो वो आपने इसके पहले एक मेरी वीडियो आ रखी है, आई बटन पे आप देख लो, उसमें आपको वीडियो मिल जाएगी। सेकेंडली, अगर आप चाहते हो बेटर तरीके से Facebook ads को रन करना ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सेल मिल पाए अपने स्टोर के लिए, अगर आप करंटली कोई स्टोर रन कर रहे हो या जो भी प्रोडक्ट आपके पास है उसके लिए आपको ज़्यादा सेल मिल पाए, देन मेरी एक वर्कशॉप है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस वर्कशॉप को आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर मैं मैप प्रिंसिपल के बारे में बात करने वाला हूँ, एम ए पी प्रिंसिपल के बारे में, जो आपको हेल्प करेगा बेटर रिजल्ट्स लाने में, ठीक है, बेटर सेल लाने में, बेटर लीड जनरेट करने में। तो you can definitely join that particular workshop, description में लिंक दे रखा है। और बाकी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और लाइक जरूर करना इस वीडियो को। बाकी मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।